जय हिंद हिमाचल वासियों, तो कैसे हैं आप सभी? तो सबसे पहले आप सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलिए तो देखिए, ऑपरेशन सीरीज की क्लास नंबर फाइव आपके सामने है हिंदी सब्जेक्ट की, ठीक है। और ऑपरेशन सीरीज में आपको Hindi, English, math, science, reasoning, Himachal जी के, इंडियन जी के और, और साइंस, तो ये सभी सब्जेक्ट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम आज करेंगे हिंदी की क्लास नंबर फाइव को खत्म, इसके बाद हमारी चलेगी साइंस की क्लासेस, ठीक है। इंग्लिश की हमारी पांच क्लासेस खत्म हो चुकी है, हिंदी की आज हमारी पांचवी क्लास है और अब आगे पांच क्लासेस आपकी चलेगी साइंस की, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपने ऑपरेशन सीरीज को अपना प्यार देते रहना है, हर रोज रात आठ बजे आपने हमारे सामने उपस्थित हो जाना है, ठीक है। तो चलिए, तो आप सभी ने मुझे जो आंसर है वो मुझे आपने देने हैं लाइव चैट में, ठीक है। मैं लाइव चैट देखूंगा जिस समय ये जो, अ, लाइव है ये आपके सामने आठ बजे चलेगा, क्लियर है। तो आपने साथ साथ में मुझे आंसर बताते रहना है, क्लियर। चलें फिर, चलिए। तो आपके लिए पहला क्वेश्चन है नर नारी, ठीक है, नर नारी शब्द में समास बताइए, ठीक है, फटाफट करिए। ऑप्शन नंबर ए है आपके पास द्वंद्व समास, ऑप्शन नंबर बी है आपके पास द्विगु समास, ऑप्शन नंबर सी है आपके पास बहुव्रीहि समास, ऑप्शन नंबर डी है आपके पास तत्पुरुष समास। बताइए क्या होगा? नर नारी, ठीक है, यस। तो आप सभी को पता है कि जब भी दो शब्द आपस में उल्टे हो, विलोम हो, तो वहां पर द्वंद्व समास होता है। कौन सा समास है? द्वंद्व समास, यानी कि option number A is the correct answer. Very good. तो मैक्सिमम बच्चों ने इसका सही आंसर दिया होगा। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे है आपके पास <clears throat> सॉरी, आगे है आपके पास समुद्र मंथन करना। क्या है? समुद्र मंथन करना। तो इसका क्या अर्थ होता है? इसका क्या अर्थ होता है? घोर तप करना, दृढ़ प्रतिज्ञा करना, उद्देश्य, यहां पर होगा उद्देश्य, तो उद्देश्य को प्राप्त करना या फिर कठोर परिश्रम करना। बताइए क्या होगा? समुद्र मंथन करना। मुझे आप बताइए कि आप क्या कर रहे हो? सरकारी नौकरी पाने के लिए आप क्या कर रहे हो? बताइए। यस।
तो काफी सारे बच्चों का ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर आ रहा होगा, क्योंकि कठोर परिश्रम करना, और ये सेम टू सेम आप भी कर रहे होंगे, यानी कि आप क्या कर रहे हो, आप समुंदर मंथन कर रहे हो, ठीक है, यानी कि कठोर परिश्रम करना। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। आगे है आपके पास दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं। ये सेम क्वेश्चन मैंने आपको कल भी बताया था, जब हमने समास की डेफिनेशन पढ़ी थी कि समास क्या होता है, उसी समय मैंने आपको बताया था कि संधि की डेफिनेशन क्या होती है, और वही क्वेश्चन आज आपके सामने आ चुका है। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं। तो मैंने आपको कल भी बताया था, यस, सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है कि संधि। तो दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसको हम बोलते हैं संधि। लेकिन जब दो शब्दों के मेल से वो शब्द बनता है या फिर विकार उत्पन्न होता है उसको हम बोलेंगे समास। यस, तो अभी आपको क्या करना है कि डेफिनेशन पे भी आपको ध्यान देना है, क्योंकि डेफिनेशन से भी एग्जामिनर क्वेश्चन डाल सकता है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। आगे है आपके पास धरेश। तो धरेश का सही संधि विच्छेद क्या होगा बताइए। ये क्वेश्चन मैंने आपको कैसे करना है ये ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, मैंने आपको दो या तीन बार बताया होगा कि जैसे ईश लिखा जाता है वैसे ही ईश लिखा जाएगा। तो सबसे पहले आप अपना आंसर बताइए क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा, बताइए। Very good very good very good. देखो तो आप सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। देखो मैंने आपको कल भी बताया था कि जैसे ईश लिखा जाता है वैसे ही लिखा जाएगा। अब यहां पर अश तो होगा नहीं, ईश ऐसे लिखा नहीं जाता, या फिर ये होगा या फिर ये होगा। और आपको पता है कि जब भी अ प्लस ई को जोड़ा जाता है तब बनता है ए की मात्रा। ठीक है, यानी कि यहां पर अ की ध्वनि आनी चाहिए, अ की ध्वनि आनी चाहिए। तो अ की ध्वनि कहां पे आ रही है? र के साथ में अ की ध्वनि आ रही है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा?
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, धरेश का सही संधि विच्छेद क्या होगा, बताइए। तो ये सेम क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कि किस प्रकार से आपको ऐसे क्वेश्चन जो है वो सोल्व करने हैं। आपके सामने ऑप्शन है धरा विसर्ग प्लस अश, धर प्लस ईश, धरा प्लस ईश, या फिर धरा प्लस ईश। ठीक है, बताइए क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा, बताइए। तो मैंने आपको बताया था कि जब भी ए की मात्रा आए तो ये आपकी होती है गुण संधि। कौन सी संधि? गुण संधि। ठीक है, अब देखिए यहां पर कौन सी संधि होगी ये क्वेश्चन नहीं है, संधि क्या होगी ये क्वेश्चन है। और मैंने आपको बताया भी था कि ईश जैसे लिखा जाता है आपको वैसे ही लिखना है, यानी कि बड़ी ई की मात्रा होनी चाहिए, यानी कि अश तो होगा नहीं, छोटी ई की मात्रा तो होगी नहीं, या फिर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा या फिर ऑप्शन नंबर सी होगा। अब बताइए क्या होगा, बी होगा या फिर सी होगा, बताइए। यस, तो option number C is the correct answer, यानी कि धरा प्लस ईश, आ प्लस ई, तब जाके बनता है ए की मात्रा। क्लियर है? तो option number C is the correct answer. आगे चलते हैं, आगे है आपके पास, देखो सबसे पहले यहां पर जो आशीर्वाद लिखा हुआ है इसकी शुद्ध वर्तनी आती है आपके एग्जाम में, ध्यान देना, शुद्ध वर्तनी आती है आपके एग्जाम में। ठीक है, मैक्सिमम बच्चे जो है वो आशीर्वाद को कैसे लिखते हैं, वो ऐसे लिखते हैं, और आप भी कभी ऐसी गलती ना करो। तो ये मैंने आपको पहले बता दिया कि मैक्सिमम बच्चे आशीर्वाद को ऐसे लिखते हैं, ऐसे। ठीक है, अगर मैं इसको यहां पर ऐसे कर दूं ना, ऐसे करके, तब आप भी आशीर्वाद को ऐसे ही लिखोगे, ऐसे। ठीक है, तो ध्यान देना है, आशीर्वाद हमेशा ऐसे लिखा जाता है। ये जो छोटा है ना, ये वाला छोटा हर, ये आपका आएगा ब के ऊपर, ये है शुद्ध वर्तनी। तो सबसे पहले आशीर्वाद की शुद्ध वर्तनी आपको पता होनी चाहिए। दूसरी बात, आशीर्वाद का संधि विच्छेद, ये भी बड़ा अच्छा है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, एग्जामिनर डाल सकता है। आशीर्वाद का संधि विच्छेद क्या होगा, अब बताइए। आशीर्वाद होगा, आशीह विसर्ग प्लस वाद होगा, आशी प्लस वाद होगा, या फिर इनमें से कोई नहीं। Option number A, B, C और डी, बताइए। और मुझे पता है हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि यहां पर मैक्सिमम बच्चे जो है वो गिर जाएंगे, गिरेंगे ही गिरेंगे। बताइए क्या होगा, बताओ।
ठीक है भाई, ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, जहाँ पर बच्चा गिरे वैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। ठीक है, लेकिन आपने क्या करना है, आप जब भी गिरो तो आपको उठना है। यहां पर जितनी मर्जी बार गिर जाओ, लेकिन एग्जाम में कभी नहीं गिरना है। ठीक है, तो मैं आपको बता रहा हूं, आशीर्वाद की संधि क्या होगी? आशी प्लस वाद, यानी कि यहां पर विसर्ग भी आने चाहिए, ये है मेन चीज यहां पर। और अगर ये पूछे कि आशीर्वाद में संधि कौन सी होगी, तब भी मैक्सिमम जो स्टूडेंट है वो फंस जाएंगे, क्योंकि यहां पर विसर्ग संधि होगी। क्लियर है? तो इस चीज को आपने, यानी कि इस क्वेश्चन को आपने ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि यहां से एग्जामिनर तीन टाइप के क्वेश्चन डाल सकता है। पहला, शुद्ध वर्तनी क्या होगी, दूसरा, इसकी संधि क्या है, यानी कि तोड़ के बताओ, ठीक है, यानी कि ये एक विसर्ग संधि होगी और ऐसे लिखी जाएगी, ऐसे आशी विसर्ग प्लस वाद। ठीक है, तो इस चीज का आपने ध्यान देना है। वेरी गुड, चलिए आगे। आगे है आपके पास, देखिए, निम्न में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। अब आपने मुझे बताना है कि उन्नति को हम कैसे लिखते हैं, क्या ऐसे लिखते हैं या फिर ऐसे लिखते हैं या फिर ऐसे लिखते हैं या फिर ऐसे लिखते हैं। बताइए कैसे लिखते हैं, उन्नति को हम कैसे लिखते हैं, बताइए। Option number A B C D, फटाफट बताएं। यहां पर मैक्सिमम स्टूडेंट कंफ्यूज हो रहे हैं ऑप्शन नंबर ए और डी में। उनको पता नहीं लग रहा है कि ती ऐसे होती है या फिर ती ऐसे होती है, ती कैसे होती है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि ती जो है ये ऐसे होती है। ठीक है, तो इस चीज का आपने ध्यान देना है, उन्नति हमेशा ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, यानी कि option number D is the correct answer. चले आगे, चलिए आगे है आपके पास निर्वासित में प्रत्यय। निर्वासित में प्रत्यय क्या होगा और उपसर्ग और प्रत्यय हम कैसे निकालते हैं ये आपको भली भांति पता है। बताइए फिर निर्वासित में निर्वासित में प्रत्यय क्या होगा, बताइए। इक होगा, नी होगा, सित होगा या फिर इत होगा। देखो प्रत्यय मतलब जो लास्ट में बने, उससे पहले एक अर्थपूर्ण शब्द बनना चाहिए, ये है रूल, अर्थपूर्ण शब्द बनना चाहिए। तो सबसे पहले आपने बताना है कि इसका प्रत्यय क्या होगा, बताइए। यस, ठीक है, देखो निर्वासित में अगर हम सबसे पहले अर्थपूर्ण शब्द बनाएं तो वो बनेगा निर्वास। क्या बनेगा जी? निर्वास बनेगा। फिर बचा क्या? क्या बचा? सित बचा या फिर इत बचा? बताइए क्या बचा? तो यहां पर जो है वो इत बचता है, इत, क्योंकि स आपका यहां पर आ गया है, ठीक है, स आपका यहां पर है, ई आपकी यहां पर आ जाएगी, तब जाके यहां पर सी बन जाएगी। अब इसके पीछे का रूल मैं आपको बताऊं, बता दूं, चलो सुनो फिर। यहां पर जो मात्रा है वो छोटी ई की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा है, तो यहां पर जो ई होगी ये भी छोटी होगी, ठीक है, छोटी होगी। अगर यहां पर आपका एक और ऑप्शन होता ऐसे करके, ऐसे करके, तो उस समय आप कंफ्यूज हो सकते थे। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि यहां पर जो स को मात्रा लगी हुई है वो छोटी ई की लगी हुई है, तो यहां पर भी छोटी ई ही आएगी, यानी कि बड़ी ई नहीं आएगी। तो इस प्रकार से आपको क्वेश्चंस को सोल्व करना है। तो option number D is the correct answer, ठीक है। चलो फिर आगे चलते हैं। आगे है आपके पास Gradeup Study plus English. अगर आपने प्रॉपर तरीके से इंग्लिश पे अपनी कमांड बनानी है, इंग्लिश ग्रामर पे अपनी कमांड बनानी है, और आप चाहते हो कि मैं फॉरेस्ट गार्ड में 17 में से 12 से या फिर 17, मतलब तैयारी ऐसे करो कि 17 में से 17 मार्क्स आए, ठीक है। मैं कम लेके नहीं चलूंगा, मैं इतनी तैयारी यहां पर करवा रहा हूं कि आपके 17 में से 17 ही मार्क्स आए और पुलिस कांस्टेबल में 16 आउट ऑफ 16 आए। अगर आपका टारगेट पूरा होगा तब जाके आप इसके आसपास पहुंच सकते हो। तो इसीलिए हमने Gradeup Study plus English के लिए बेसिक टू एडवांस जो कोर्स है वो हमने सेपरेटली लॉन्च किया हुआ है। यहां पर 6 महीने के अंदर अंदर आपकी इंग्लिश को स्ट्रोंग किया जाएगा, ठीक है। 6 महीने आपकी लाइव वोकैब क्लास चलेगी, ठीक है, और यहां पर कंप्लीट सिलेबस आपका जो है वो कवर करवाया जाएगा। देन एवरी क्लास के आपको यहां पर नोट्स पीडीएफ मिलेंगी और हमारी जो इंग्लिश प्रैक्टिस बुक है उसकी भी आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवाई जाएगी, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर, अ, जो शिक्षा कूपन कोड चला हुआ है, तो आप इस कोड को यूज करके यहाँ पर 499 में इस कोर्स में इनरोलमेंट ले सकते हैं। कल लास्ट डे है, ठीक है। तो उसके बाद खत्म हो जाएगा ये वाला कोड, ठीक है। तो इस कोड का यूज करके आप हमारे Gradeup Study plus English basic to advance वाले कोर्स में एडअप यानी कि इनरोलमेंट ले सकते हैं। और अगर आपने कंप्लीट तैयारी करनी है पुलिस कांस्टेबल की, फॉरेस्ट गार्ड की, ठीक है, पटवारी की या फिर जेल वार्डन की, तो ये हमारा कॉम्बो जो है वो कोर्स है। एक कोर्स और काम इसके चार है, ठीक है। एक कोर्स में यानी कि Gradeup Study प्लस में आप चार एग्जाम्स की तैयारी एक साथ कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो, अगर आपने पुलिस कांस्टेबल की भर्ती देखनी है तो ऐसा तो है नहीं कि आप फॉरेस्ट गार्ड की नहीं देखोगे। आपने पुलिस कांस्टेबल की भी देखनी है, आपने फॉरेस्ट गार्ड की भी देखनी है और आपने जेल वार्डन की भी देखनी है, ठीक है। तो इसके लिए आपको अलग अलग से कोर्स लेने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। Gradeup Study प्लस में आपको इनरोलमेंट लेनी है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा हमारे वेब सॉरी एप्लीकेशन का, तो उसमें आपने उसको पहले आपने इंस्टॉल करना है, रजिस्टर करना है, देन आपको Gradeup Study प्लस में इनरोल हो जाना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे है आपके पास निम्न में से कौन सा पद अव्ययीभाव समास है। देखिए सबसे पहले देखो, यहां पर देखो, यहां पर आपको तीन कंप्लीमेंट्री डोज बुक्स भी मिलेंगी। एक आपके पास होगी जीके की, एक आपके पास होगी साइंस की और एक आपके पास होगी प्रैक्टिस बुक। ये तीनों बुक आपके घर तक बाय पोस्ट पहुंचाई जाएगी, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी फायदेमंद रहने वाली है। ये बुक सिर्फ और सिर्फ Gradeup Study प्लस वालों को दी जाएगी, इसके अलावा हम इसको सेपरेटली प्रोवाइड नहीं करवा रहे हैं, ठीक है। तो इस बात का आपने ध्यान देना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पद अव्ययीभाव समास है, बताइए। ये सभी को पता होगा, पता होगा सभी को, बताइए। यस, मैक्सिमम बच्चों के जो आंसर है वो आ रहे हैं प्रतिदिन और ये बिल्कुल सही आंसर है। देखिए, लेकिन क्वेश्चन ये है कि ग्रहागत में कौन सा समास है, ये बता के बताओ, इसका आंसर बताओ मुझे कि ग्रहागत में कौन सा समास है, बताइए। अव्ययीभाव समास को तो आप कर ले रहे हो, लेकिन ग्रहागत में कौन सा समास है ये बताओ, बताओ फटाफट करो। अब आपके जो आंसर है वो आगे पीछे हो रहे हैं, आगे पीछे जरूर होंगे क्योंकि यहां पर आप कंफ्यूज आ गए हो, ठीक है। तो ग्रहागत में कौन सा समास होगा, मैं आपको सबसे पहले इसको तोड़ के बताऊंगा। ग्रहागत मतलब ग्रह में आगत, और जहां पर कारक आए तो वो आपका तत्पुरुष समास होगा, तत्पुरुष।
ठीक है, तो ग्रहगत में तत्पुरुष समास होगा। आगे चलते हैं, आगे है आपके पास आचार कुशल। तो आचार कुशल में कौन सा समास है, फटाफट से मुझे चैट में बता के यानी कि लिख के बताएं क्या होगा। आचार कुशल में कौन सा समास है? ये ऐसे क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, फिर मत बोलना, मैं आपको पहले बता रहा हूं, ठीक है। एवरी ईयर जो आपका कंपटीशन है वो टफ हो रहा है, ठीक है, तो आपको ऐसे क्वेश्चन जो है सॉल्व करने आने चाहिए। तो बताइए फिर आचार कुशल में कौन सा समास है? देखो आचार कुशल को पहले तोड़ के बताओ। आचार से कुशल, आचार से कुशल, तो इसके बीच में भी कारक आ रहा है, यानी कि ये भी आपका तत्पुरुष समास होगा। क्लियर? प्रति ये जो है आपके पास प्रतिदिन, ये आपका अव्ययीभाव समास है। और राजकुमारी, ये कौन सा समास है बताओ फटाफट। राजकुमारी कौन सा समास है? ये मैक्सिमम बच्चे जो है वो कर लेंगे। तो राजकुमारी मतलब राजा की कुमारी, यानी कि बीच में की आ रहा है, की आपके पास क्या है, एक कारक है, तो ये भी आपके पास तत्पुरुष समास होगा, ठीक है। तो ऐसे वर्ड्स आपको तोड़ना आना चाहिए और कौन सा समास होगा ये भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। आगे है आपके पास निम्न वाक्य को पढ़िए तथा उसमें कारक के सही वेद को चुने, ठीक है। आपको बताना है कि यहां पर यानी कि इस वाक्य में कौन सा कारक है, अधिकरण कारक है, संबंध कारक है, संबोधन कारक है या फिर अपादान कारक है। बताओ फटाफट, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, क्या होगा बताइए। हे प्रभु मेरी इच्छा पूर्ण करो, बताइए फिर कौन सा कारक होगा। कुछ बच्चे इस क्वेश्चन को क्रैक कर पा रहे हैं लेकिन कुछ बच्चे नहीं कर पा रहे हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, हे प्रभु, तो यहां पर संबोधन किया जा रहा है, हे प्रभु, ठीक है। यहां पर देखो कौन सा साइन लगा हुआ है, विस्मयादि बोधक, तो ये किसकी पहचान है? ये आपके पास संबोधन कारक की पहचान है, यानी कि option number C is the correct answer. Clear है? चलें फिर आगे। चलिए आगे है आपके पास पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द क्या है? पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द क्या है बताइए।
क्या होगा? अब यहाँ पर आपका जो दिमाग है वो खराब भी हो रहा होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको एक से अधिक ऑप्शन सही नजर आ रहे होंगे। ठीक है, मैक्सिमम बच्चों का आंसर आ रहा है ए। यस, ए आपका बिल्कुल सही आंसर है। रतन गर्भा, रतन गर्भा का मतलब होता है जिसके अंदर क्या है, रतन है। ठीक है, सोना चांदी हीरे कहाँ से निकलते हैं? पृथ्वी से ही निकलते हैं, पृथ्वी के गर्भ से ही निकलते हैं। तो इसीलिए रतन गर्भा ये भी हम पृथ्वी को ही बोलते हैं। क्लियर है? और अगर हम बात करें हिरण्य गर्भा, क्वेश्चन अगर आपको आ जाए कि हिरण्य गर्भा ये किसका पर्यायवाची है, फटाफट बताओ किसका पर्यायवाची है ये? हिरण्य गर्भा, हिरण्य गर्भा किसका पर्यायवाची है बताओ? हिरण्य गर्भा ब्रह्मा जी का पर्यायवाची है। ठीक है, हिरण्य गर्भा का मतलब होता है कि जहाँ से हमारी सृष्टि बनी है, सृष्टि का निर्माण, ये मतलब होता है हिरण्य गर्भा का। ठीक है, चले आगे चलते हैं। आगे अचल। ठीक है, अंचल नहीं होगा, ये अचल होना चाहिए था यहाँ पे। अब अचल किसका पर्यायवाची है बताओ, कमेंट करो, बताओ फटाफट। अचल किसका पर्यायवाची है बताओ फटाफट। यस, अचल जो है वो पहाड़ का, पहाड़ का पर्यायवाची है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे है स्वर्णमयी। स्वर्णमयी किसका पर्यायवाची है बताओ फटाफट। स्वर्णमयी किसका पर्यायवाची है? स्वर्णमयी का मतलब होता है जिसका निर्माण स्वर्ण से हुआ हो, जिसका निर्माण स्वर्ण से हुआ हो उसको बोलते हैं स्वर्णमयी। ठीक है, तो इन बातों का भी आपको ध्यान होना चाहिए, एग्जामिनर क्वेश्चन डाल सकता है। ठीक है, चलें आगे। चलिए आगे है आपके पास मौन का विलोम शब्द क्या होगा, ये सभी को पता होगा। मौन का विलोम शब्द क्या होगा? मुखुर होगा, मौखिक होगा, मयंक होगा या फिर विकार होगा? बताएँ फटाफट से, बताइए। यस, मौन का मुखुर होगा, आपका सही आंसर आ रहा है मौन का मुखुर, यानी कि option number A is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे चलें। चलिए फिर आगे है आपके पास जो आँखों के सामने न हो, यहां पर आप थोड़ा सा डाउट में रह सकते हो। बताइए क्या होगा? जो आंखों के सामने न हो, प्रत्यक्ष होगा, अप्रत्यक्ष होगा, दूरस्थ होगा या फिर परोक्ष होगा? बताइए क्या होगा, बताइए फटाफट। जो आंखों के सामने न हो। यहां पर मैक्सिमम बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे अप्रत्यक्ष और परोक्ष के बीच में, इन दोनों में से कोई एक होना चाहिए था। यहां पर सबसे जरूरी बात यह है, यहां पर आपको दो चीजें आज सीख के जानी है इस क्वेश्चन से। सबसे पहले, जो आंखों के सामने न हो तो उसको हम अप्रत्यक्ष नहीं बोलेंगे, इसको भूल जाओ, अप्रत्यक्ष को आप भूल ही जाओ, ठीक है। जो आंखों के सामने न हो उसको हम बोलेंगे परोक्ष, और जो आंखों के सामने हो उसको हम बोलेंगे प्रत्यक्ष। और अगर क्वेश्चन ये आए कि प्रत्यक्ष का विलोम शब्द क्या होगा, तो आपको सीधा यहां पर परोक्ष लगाना है। आपको कभी भी प्रत्यक्ष का विलोम शब्द अप्रत्यक्ष नहीं लगाना है, ये आपने ध्यान देना है। प्रत्यक्ष का हमेशा परोक्ष होगा, अप्रत्यक्ष नहीं होगा विलोम शब्द, ठीक है। तो ये आपको सीखना है। तो जो आंखों के सामने न हो तो परोक्ष is the right answer. Clear है? चलें फिर आगे चलिए। तो क्या लिखा हुआ है? अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत, ठीक है। अब ऐसे होता भी है, कब होता है? जब आपका पेपर उठा लिया जाता है, आपकी जो ओएमआर शीट होती है वो उठा ली जाती है और आप बोलते हो लास्ट क्वेश्चन करना होए, ओ रही होए, ओ मैं क्या उमदा होए। तो अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत। तो बताइए क्या होगा? समय रहते काम करना चाहिए या फिर समय पर काम न करने के बाद पछताना पड़ता है, या फिर नष्ट फसल की रखवाली बेकार है, या फिर अपने सामान की रक्षा पहले ही करनी चाहिए। बताइए क्या होगा, बताइए क्या होगा। मैंने आपको पहाड़ी में एग्जाम्पल भी दे दिया ओएमआर शीट का, कि जब ओएमआर शीट निकल जाती है तब फिर ऐसे करके सोचना पड़ता है, पछताना पड़ता है कि नहीं। तो बताइए फिर। तो काफी सारे बच्चों का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो बिल्कुल सही होगा, क्योंकि समय पर काम न करने के बाद जो आपको एक घंटा दिया गया था हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए, जो आपको सवा एक घंटा दिया गया था।
Himachal Pradesh forest guard exam के लिए, लेकिन उस समय के अंदर अंदर आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाए और जैसे ही ओएमआर शीट को उठा लिया जाता है तब आप क्या करते हैं, अब पछताए क्या हो, तो ठीक है, यानी कि समय पर काम न करने के बाद पछताना पड़ता है, यानी कि option number B is the correct answer. ठीक है, चले आगे। आगे आपके पास है वाक्य में आपने अशुद्ध भाग यानी कि त्रुटिपूर्ण भाग का चयन करना है। ठीक है, तो वाक्य क्या है? वाक्य है मैं पटना गया तो उस समय मेरे पास केवल बीस रुपए मात्र थे। तो कहां पर गलती होगी? मैं पटना गया यहां पर गलती है, या फिर तो उस समय यहां पर गलती है, या फिर मेरे पास यहां पर गलती है, या फिर केवल बीस रुपए मात्र थे यहां पर गलती है। बताइए कहां पर गलती है? ऑप्शन नंबर ए में गलती है, बी में गलती है, सी में गलती है, या फिर डी में गलती है। बताइए फटाफट, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी। आप में से कुछ बच्चों ने अभी खाना भी खाना है, ठीक है, करो फटाफट। तो काफी सारे बच्चों का आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी। अब देखो यहां पर ध्यान दो, क्या लिखा हुआ है? उस समय मेरे पास, उस समय मेरे पास केवल बीस रुपए मात्र थे। अब भैया या तो केवल लगा ले, या तो मात्र लगा ले, भैया कोई एक लगा ले, दो दो मत लगा, ठीक है। तो यहां पर मात्र नहीं आना चाहिए था, ठीक है। तो यहां पर गड़बड़ी थी, यानी कि option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, आगे है आपके पास फिर से आपको वाक्य में अशुद्ध जो भाग है वो छांटना है। तो वाक्य क्या है? राम राज्य में शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीती थी। तो कहां पर गलती है? राम राज्य में, या फिर शेर और बकरी एक घाट पर, या फिर पर पानी पीती थी, या फिर इसमें कोई त्रुटि ही नहीं है। कहां पर त्रुटि है बताइए, बताइए फटाफट, बताइए फटाफट। देखो यहां पर आपको थोड़ा सा डिफिकल्टी हो रही होगी क्योंकि आपके लिए ये थोड़ा सा न्यू क्वेश्चन होगा, है ना? सही बात है कि नहीं? तो एरर जो होते हैं ये जरूरी नहीं है कि आपको इंग्लिश में देखने को मिलेंगे, आजकल हिंदी में भी आते हैं और इसी प्रकार से आते हैं, ठीक है। बताइए फिर क्या होगा। अब देखो, सुनो मैं बताता हूं आपको, रुको। क्या लिखा हुआ है? राम राज्य में शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीती थी। अब मुझे बताओ, कि एक तरफ शेर है जो कि मेल है, एक तरफ बकरी है जो कि फीमेल है। तो यहाँ पर जो पीती लिखा हुआ है ये लिखा हुआ है फीमेल, यानी कि बकरी के अकॉर्डिंग। तो शेर क्या करे फिर? शेर के साथ नाइंसाफी क्यों हो रही है? ठीक है, और अगर हम यहाँ पर पीते लिखते तो फिर यहाँ पर बकरी के साथ नाइंसाफी हो जाती। तो लिखे तो लिखे क्या, बताइए क्या लिखें, बताओ फटाफट। राम राज्य में शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीते थे। यस, पीते थे ही होगा, क्योंकि पीती थी तो ये डायरेक्टली स्ट्राइक कर रहा है आपके फीमेल पे। जब भी हम पीते लिखेंगे तो मुझे लगता है कि यहां पर सही होगा, क्योंकि और तो यहां पर कुछ आ ही नहीं सकता। या फिर पीतियां थी, ये नहीं होगा। तो पीते थे यहां पर, यानी कि पीते थे, ये आपका यहां पर सही होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर, कौन सा ऑप्शन नंबर? सी। तो option number C is the correct answer होना चाहिए था। ठीक है, ओके जी। तो ये थे आपके सामने हिंदी के प्रश्न, और I hope आपने काफी इंजॉय किया होगा आज की क्लास में। तो बस मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है, और शेयर करो इसको। ऑपरेशन सीरीज फैलनी चाहिए हिमाचल में, कि हिमाचल में कोई ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि ऑपरेशन कर रहा है, किसी बंदे का नहीं कर रहा, क्वेश्चंस का कर रहा है, ठीक है। तो ये बात पहुंचनी चाहिए, क्लियर है। और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अगर नहीं किया है तो। बाकी मिलेंगे कल नेक्स्ट वीडियो में, और कोशिश करेंगे कि कल से हम साइंस को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए फिर, ओके, जय हिंद, जय हिंद, जय हिमाचल।